हेलो दोस्तों, देसी किचन में स्वागत है आपका। और आज देसी किचन में बनने जा रहा है tomato soup, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है। चलिए हम लोग इसकी सामग्री देख लेते हैं। ये देखिए, ये मैंने लाल लाल tamatar ले लिए हैं, जिसको अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लिया है। और ये मैंने एक गाजर ले लिया जिसको छील के अच्छी तरह से साफ़ कर लिया और ये थोड़ा सा चुकंदर ले लिया है। ये दोनों चीज़ें गाजर और चुकंदर आपके पास हो तो लें, नहीं तो पूरी तरह स्किप कर सकते हैं, इससे कलर अच्छा आता है। चलिए हम लोग ये मसाले देख लें। मैंने एक ये प्याज ले लिया है, थोड़ा सा लहसुन, ये अदरक और ये काली मिर्च, ये थोड़ा सा भुना जीरे का पाउडर ले लिया है, ये थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ले लिया है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग चलिए कट कर लेते हैं। ये देखिए tamatar मैंने कट कर लिया है। इस तरह से सारी सामग्री हम लोग कट कर लेंगे, जो भी है उसको अच्छी तरह से कट कर लेंगे। ये लाल लाल tamatar लेने से इसका बहुत ही अच्छा कलर आता है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो चलिए हम लोग अब कुकर की तरफ चलते हैं। ये देखिए मैंने गैस पे कुकर चढ़ा दिया है और ये गर्म हो चुका है। आप लोग बंद बर्तन में ही बनाएं, इससे इसका फ्लेवर इसी में रह जाता है, जिससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। ये मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है और इसमें बटर मैंने डाल दिया है। तो थोड़ा सा तेल इसलिए डाला है ताकि ये बटर जले ना। देखिए बटर हो चुका है, इसको ओवर कुक नहीं करना है। इसी में जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक सब मसाले कट करके रखे थे उसको मिक्स कर देंगे और हल्का सा इसको भुनेंगे। एक से दो मिनट बस भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है। इसका कोई कलर नहीं लाना है, सिर्फ कच्चापन इसका चला जाए उतना ही भुनना है। अब इसी में जो हमने गाजर और चुकंदर कट करके रखा था वो भी अब उसको डाल के उसको भी एक दो मिनट तक भुनेंगे इस तरह से। अब थोड़ी देर भुनने के बाद ये जो हमने tamatar कट करके रखा था सारे tamatar इसमें डाल देंगे इस तरह से, और इसको भी एक मिनट तक भून लेंगे इस तरह से चलाते हुए। आपके पास बटर हो तो बटर लें, नहीं तो आप ऑयल में भी बना सकते हैं। बटर से थोड़ा टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए मैं बटर सजेस्ट करूँगी कि आप बटर ही लें। और इसमें ज़्यादा ऑयल या बटर नहीं लेना है, नहीं तो ये सूप के ऊपर तैरने लगेगा। थोड़ा सा ही आप लें। और इसमें नमक ये टेस्ट के हिसाब से मैंने डाल दिया है और इस तरह नमक भी मिक्स कर लिया। अब इसमें हम लोग पानी डालते हैं। पानी सिर्फ इतना ही डालेंगे जितने में ये tamatar हम लोगों का डूब सके। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर ये सूप बहुत पतला हो जाएगा। तो चलिए हम लोग इसका लिड लगा के दो तीन सीटी दिला देते हैं, जिससे tamatar और जो भी सारी चीज़ें अच्छी तरह से गल जाएं। ये देखिए, ये मैंने तीन चार ब्रेड ले लिए हैं, इसके हम लोग क्यूब काटेंगे।
ये क्रूटॉन्स बहुत ही टेस्टी लगते हैं सूप में। तो चलिए इस तरह हम लोग इक्वल साइज़ के काट लेते हैं। इक्वल साइज़ के ही काटेंगे ताकि एक साथ ही हो जाए, कोई बड़ा छोटा होगा, कोई जल्दी होगा, कोई बाद में होगा, इसलिए हम लोग इक्वल साइज़ के काट लेते हैं। इस तरह से सारी ब्रेड हम लोग कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारी ब्रेड काट ली। अब इसको चलिए एक पैन में हम लोग फ्राई कर देते हैं। इसको डीप फ्राई भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई करने में काफ़ी ऑयल लगता है और जो कि सेहत के लिए बहुत हानिकारक होगा। तो इसलिए हम लोग थोड़ा सा बटर या घी या ऑयल यूज़ करेंगे। ये मैंने थोड़ा सा बटर ले लिया है और इसमें ये सारे अपने क्रूटोन डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से चलाते हुए हम लोग भून लेंगे। आप चाहें तो बिना तेल के भी, अगर जो Healthy बनाना है आपको तो बिना तेल के भी आप लोग इसी तरह नॉन स्टिक पैन में ले लीजिए और चलाते हुए इसको भून लीजिए, तब भी ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाते हैं। ये देखिए इस तरह चलाते हुए मैं भून रही हूँ। ये देखिए ये काफ़ी क्रिस्पी हो चुके हैं और अच्छी तरह से बन गए हैं। चलिए हम लोग कुकर की तरफ चलते हैं जो हमने सूप बनाया था। ये देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है। तो इसको हम लोग अच्छी तरह से चला के और फिर इसको छान लेंगे सूप को, ताकि पानी अलग हो जाए और जो tamatar है ये अलग हो जाए। इस तरह से कोई छन्नी में आप लोग छान लीजिए। अगर जो छन्नी आपके पास इस तरह ना हो तो आटा छानने वाली छन्नी अच्छी तरह से धुल के उसका भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से ये सारा पानी हमने निकाल लिया और ये जो tamatar वगैरह बचा है इसको हम लोग ग्राइंडिंग जार में डाल के पीस लेंगे। ये देखिए, लेकिन याद रखिए कि ठंडा होने के बाद ही आप लोग पीसें, लिड खुल जाएगी और किचन गंदा हो जाएगा। अब ये देखिए, ये मैंने पीस लिया है। इसको इसी छन्नी की सहायता से हम लोग चम्मच से चलाते हुए छान लेते हैं। ये काफ़ी इजीली छन जाता है। ये देखिए इस तरह से इसको किसी चम्मच की सहायता से चलाते हुए हम लोग छान लेंगे उसी पानी में जो हमने tamatar का पानी पहले छान के रखा था। देखिए इस तरह से दबाते हुए हम लोग अच्छी तरह से छान लेंगे। अब ये देखिए मैं दिखाती हूँ, ये काफ़ी गाढ़ा गाढ़ा सूप निकल गया है। अब इसको हम लोग किसी दूसरे पैन में गैस पे रख के 10-15 मिनट के लिए और उबाल लेते हैं। तो चलिए इस तरह से मैंने गैस पे रख दिया। इस तरह चलाते हुए हम लोग देखिए कितना प्यारा कलर आया है और अभी ये गाढ़ा दिखने लगा है। अभी हम लोग इसको 10-15 मिनट और पकाएंगे। इस तरह ये देखिए इसमें बबल्स आने लगे और इसमें चलिए हम लोग कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। इसमें जो हमने काली मिर्च पीस के रखी थी उसको भी ऐड कर देंगे और ये जीरा पाउडर जो पीस के रखा था उसको भी एक एक चम्मच के करीब हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। ये काली मिर्च और आप लोग अगर जो चीनी डालना चाहें तो चीनी डाल सकते हैं। मेरे यहाँ थोड़ा मीठा पसंद किया जाता है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आप लोग पूरी तरह स्किप कर सकते हैं। और नमक हम लोग पहले ही डाल चुके हैं। एक बार आप लोग टेस्ट कर लीजिए, अगर जो नमक कम होगा तो नमक आप बाद में भी डाल सकते हैं। इस तरह ये देखिए, ये कितना गाढ़ा गाढ़ा सूप हमारा बनके तैयार हो गया। अगर जो किसी वजह से आपका सूप गाढ़ा ना हो तो उसमें आप एक आलू भी डाल सकते हैं थोड़ा सा, उसमें चावल भी आप लोग डाल सकते हैं। ये देखिए हमारा सूप बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे।
और इस तरह क्रीमी बनाने के लिए आप लोग छन्नी में थोड़ी सी मलाई लेके और छान लीजिए और उसको डाल के पीजिए, उससे भी काफ़ी टेस्टी बनता है। और मेरा video आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।